Hey, good morning children. Today we learn all in one में से English subject. Chapter fifth था हमारा बिल फेल इल, वो हमने चैप्टर रीड किया था और थोड़ी सी एक्सरसाइज की थी। आज हम आगे की एक्सरसाइज कंटिन्यू करेंगे। चलो, तो हमारा यहाँ से बाकी था match the opposite word. Okay, opposite word हमें मैच करने हैं। इल यानी कि बीमार, तो वेल यानी कि बीमार नहीं होता है उसको बोलता है वेल। हॉट तो कोल्ड। डे तो अपोजिट साइड है तो डे तो क्या आएगा नाइट। गुड तो बैड। मॉर्निंग तो इवनिंग। ऐसे मैच करना है। चलो अभी नीचे match each he word with the she word. ये हमने आगे ग्रामर में सीखा था ना, ही और she word, वही हमें यहाँ पे फिर से कंटिन्यू करना है। अंकल, अंकल का क्या होता है एंट, तो यहाँ पे एंट। फादर का मदर, तो यहाँ पे मदर। ब्रदर का सिस्टर, तो सिस्टर। ग्रैंडपा का ग्रैंडमा, तो यहाँ पे वेर is grand, अच्छा यहाँ पे लिखा है ग्रैनी, तो वो भी हम बोल सकते हैं। हस्बैंड तो वाइफ। ओके, ऐसे ये मैच करना है आपको। चलो अभी नीचे name the different part of your body. Okay, इसमें क्या करना है आपको, हमारे बॉडी के जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स है उसके नेम्स लिखने हैं। चलो यहाँ पे है आईज है, नोज है, हैंड है, लेग है, फिर नेक है, चिक है, लिप्स है, नोज है, ये सब आपको यहाँ पे मेंशन करने हैं। चलो मैं यहाँ पे लिखती हूँ। यहाँ पे हेड और ईयर दिया है। अभी हम थर्ड लिखेंगे आई। क्या लिखेंगे? आई। फोर्थ अभी हम लिखेंगे नोज, तो यहाँ पे नोज। फिफ्थ हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे? हैंड, ये हैंड लिखेंगे। सिक्स फिंगर, हैंड है ये फिंगर, फिंगर्स लिखेंगे। अभी ये लेग, लेग लिखते हैं। और एट वन is टंग, ये टंग, इसके मुंह के अंदर टंग होती है ना, वो टंग, तो टंग।
ओके चिल्ड्रन, आपको भी ऐसे नाम लिखने हैं। चलो next page. Tick the thing you do before you go to bed. क्या करना है बेड पे सोने जाने से पहले हमें क्या क्या करना है वो हमें टिक करना है। वॉच टीवी, टीवी देखना है, no. Brush my teeth, yes, हमें ब्रश करना है ना सोने से पहले, तो yes. Put on my night dress, night dress पहनना है, yes. Say good night to dad and mom, मम्मा और पापा को गुड नाइट कहना है ना, यस, तो यहाँ पे टिक। अब नीचे match the picture with the word. Okay, इसमें क्या करना है, ये वर्ड्स दिए हैं उसको उसके पिक्चर के साथ ज्वाइन करना है। शू है, हेयर है, टीथ है। तो देखो यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है, नेल है तो ये नेल कटर के साथ ज्वाइन किया है। शू है तो शू पॉलिश के साथ हम ज्वाइन करेंगे, इससे शू पॉलिश होता है ना, यस। फिर यहाँ पे हेयर, हेयर किससे कॉम होता है, कॉम से, तो यहाँ पे हेयर के साथ ज्वाइंट टीथ, और टीथ हम ब्रश, ब्रश से करते हैं ना हमने हमारे टीथ साफ, तो यहाँ पे आएगा ब्रश के साथ ज्वाइंट। ओके, ऐसे आपको ये फोर ज्वाइन करने हैं। चलो अभी नीचे, now complete the sentence below. Okay, ये कंप्लीट सेंटेंस दिए हैं वो अधूरे हैं, वो हमें पूरे करने हैं। चलो करते हैं हम। We use a comb to, comb किसके लिए चाहिए हमें, हेयर कॉम करने के लिए, तो यहाँ पे आएगा कॉम our hair. क्या आएगा, comb our hair, comb our hair. Okay, अभी नीचे है we use nail clipper to. Nail clipper हमें क्यों चाहिए, हमारे नेल्स कट करने के लिए चाहिए ना, तो पैर यहाँ पे आएगा, पैर या फिर कट भी हम यूज़ करते हैं, कट अवर नेल्स, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे कट, कट अवर नेल्स। चलो we use a toothbrush to, toothbrush हमें क्यों चाहिए, ब्रश अवर टीथ, ब्रश करने के लिए चाहिए ना हमें, तो यहाँ पे आएगा brush, brush our teeth.
चलो last one is we use a shoe polish to. Shoe polish किसके लिए चाहिए हमें? Polish our shoe. Shoe polish करने के लिए चाहिए। तो यहाँ पे आएगा पॉलिश our शू। किसके लिए चाहिए? पॉलिश our शू, हमारे शू को पॉलिश करने के लिए। चलो मैम ने ये आंसर कंप्लीट कर दिए हैं, आपको भी ऐसे करना है। Draw here a comb and colour it. इसमें क्या करना है, ये कलर ड्रॉ करके दिया है ना, वो कॉम्ब है, आपको जो कलर अच्छा लगे वो आपको कलर करना है। चलो टर्न your page. ये तो ग्रामर है, जब हम ग्रामर सीखेंगे तभी ये कंटिन्यू करेंगे। Turn your page. This is also a grammar chapter. Okay, last page. Name, colour and match the things that go together. इसमें क्या करना है, आपको ये सब का नेम लिखना है, फिर इसमें कलर करना है और ये जो सेम सेम जैसी होती है उसको हमें करना है ज्वाइन। क्या करेंगे हम? ज्वाइन। तो सेकंड फर्स्ट तो दिया है यहाँ पे पेंसिल है और पेन है, ये दोनों को मैच किया है। सेम एज नीचे एक दिया है बॉक्स, बॉक्स दिया है और उसके सामने दिया है, क्या दिया है, ये है क्या है, बैग। चलो हम बॉक्स में भी सामान रख सकते हैं, बैग में भी सामान रख सकते हैं। तो ये दोनों में हम करेंगे जॉइंट। ये दोनों में आपको कलर करना है। यहाँ पे हम लिखेंगे बॉक्स, यहाँ पे हम लिखेंगे बैग। हो गया। चलो ये दोनों का भी नाम बाकी है ना, तो यहाँ पे हम लिखेंगे पेंसिल और यहाँ पे लिखेंगे पेन। ओके, थर्ड है, ये है टेबल। टेबल पे भी हम बैठ सकते हैं और यहाँ पे देखो चेयर है, चेयर पे भी हम बैठ सकते हैं। तो ये यहाँ पे हम ज्वाइन करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे टेबल, यहाँ पे लिखेंगे चेयर। ओके, चलो अभी लास्ट है फ्लावर। ये है फ्लावर, फ्लावर है, उसके साथ कौन है, लीफ। फ्लावर के साथ होता है ना ऐसा लीफ, हाँ। तो यहाँ पे हम लिख फ्लावर के साथ ज्वाइन करेंगे। यहाँ पे हमें लिखना है फ्लावर, यहाँ पे हम लिखेंगे लीफ। और चिल्ड्रन आपको ये कलर करना है। ओके, ये था हमारा fifth chapter Bill fell ill. Okay, ये हमारा चैप्टर आज फिनिश हुआ। ये एक्सरसाइज आपको टेक्स्ट बुक में करनी है। ये ग्रामर है जो अभी हम आज हमने किया, ये आपको टेक्स्ट बुक में अच्छे से करना है। Okay, thank you children.